क्या आपके cap cut application में video effect, body effect और photo effect में कोई options हो नहीं रहा है तो दोस्तो आप लोग बस इस वीडियो को शुरू से लेकर last तक देख लिजिए मैं आपके problem को 100% solve कर दूँगा क्योंकि दोस्तो मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि video effect, photo effect और face effect को कैसे enable किया जाए तो दोस्तो अगर आप लोग हमारे इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो फटा फट से वीडियो को like हमारे जैनल को subscribe कर लिजिए और bell कर notification को all पे select कर लिजिएगा जिससे next video का notification आपके पास सबसे पहले पहुचे तो चलिए दोस्तो बिना आपका समय गवाए फटा फट से वीडि कर लिना है और डाउwnलोड करने के बाद दोस्तों सिंपल पर यहां से इसको open पर click कर दिम्यूचे जैसे और क्लिक करेंगे जैसे हैं का शुग दोस्तों चान्ट करेंगे तो दोस्तों यह आपके mobile phone में कनेक्ट व सिंपलक कर दिना यह हमारे connect है या फिर नहीं connect है तो आप यहां पर उपर स्क्रॉल करेंगे तो यहां पर आपको notification एरिया में यहां पर connected का जो notification है वह आपको अब दोस्तों आपको यहां पर simple से आज बैक आने के बाद अपने mobile phone में जहां पर भी क्लिक करेंगे उसके बाद effect वाले option पर click करेंगे अब दोस्तों आप जैसे वीडियो एफेक्ट के उपर को लगा ओधिऊ को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करियेगा और इसको अपने दोस्तों के पास भी जाद सहाँ यह करेंगा जिस वह लोग भी इस ट्रिक के बारे में जानता है तो चले दोस्तों मिलते हैं किenter वीडियो में तब तक की लिए जए हिन जय भारत